हलो फ्रेंज कैसे हैं आप लोग उम्मीद करते हैं बढ़िया होंगे और बढ़िया रहना चीए आज हम लगाने जा रहे हैं स्मार्ट केर डैम प्रूप कैसे लगाते हैं इस वीडियो में हम पूरी जानकरी देंगे दरार में प्रोपर तरीके से माल चला जाए यह फश्ट कोट करते हुए आप देख रहे हैं अगर आप इसमें कलर मिला देंगे तो वो अपना काम नहीं करेगा तो आज हम बताएंगे आपको कि स्मार्ट केर डैम प्रूप से वाटर पूपिंग कैसे करनी है तो देखिए यह और यह बायर ब्रस है लोहे के ओजार है खुर्पी टाइप देखिए आप उससे अपन इसकी सफाई करेंगे तो देखिए छत्त की आप कंडिशन देख रहे हैं इस तरीके से तो अपन इसकी सफाई कैसे करनी है वो हम आपको बताएंगे तो यह इस तरीके का यह जो और फिर उसके बाद बायर ब्रस से इसकी सफाई कराएं तो चलिए यह अपन सफाई करते हुए इस तरीके से बायर ब्रस आठ इंची की पत्ती अतोरी बगएरा जो लूज पार्टिकल बगएरा हैं उनको आप नकाल लें जो प्लाश्टर फूल जाता है उसको अतोरी से कर सकते हैं तो देखिए अपन इस तरीके से इसकी सफाई करेंगे पहले और दोस्तों सफाई में कोई कंजूशी नहीं करनी है देखिए यह पैरा फिट बॉल है इसको अपन एक से गेड़ फिट ऊपर की तरफ मोड देंगे क्योंकि यहीं से पानी जाने के आसार बनते हैं देखिए यह हमारे एक कॉर्णर बना हुआ है इसका और इसमें आपको टेप लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी कॉर्णर में तो हमारा यह ऐसा एरिया नहीं है कि जिसमें आपको कॉर्णर टेप लगाने की जरूरत पड़े तो इसमें कॉर्णर टेप की जरूरत नह करना है इस तरीके से सफाई करते हुए देख रहे हैं आप तो किसी भी तरह की पपड़ी बगयरा लूच पाटिकल बगयरा जहां आपको डैम प्रूप की वो करनी है वाटर फूपिंग बिलकुल किसी तरह की पपड़ी या लूच पाटिकल बगयरा नहीं रहने चाहिए देखिए क्या हो गई है इसकी कंडिशन आप देख रहे हैं देखिए यह सफाई करते हुए अब दोस्तों इस सफाई करने के बाद आप बीस लीटर में एक लीटर एसेड मिलाके मानों यह सारे तीन से चार जार स्वेर फिट की अपनी छट है तो देखिए यह एसेड है और ब तरीके से मग्ये से सारी चत्र फेला ते और इसको 20-20-20 मिनट यू अदा गंटे के लिए आप छोड़ देए यहाडू की साहता से जो एसेड का पानी है उसे तरीके से दिए और इसको छोड़ देंगे और उसके बाद फाइश सेफर एक बार बढ़िया सफाई कर देए इसक यह अपनी दुलाई complete होने के बाद कहीं कोई तोड़ी बहुत गंदगी है तो इसको आप brush की साहता से इस तरीके से शाप कर लें देखिए यह चत अपनी knitting clean साफ हो गई है देखिए अपना damp proof है इसकी अगर दोस्तों packing की बात करें तो एक लीटर चाल लीटर दस लीटर और बीस लीटर की packing में आता है देखिए हमारी वाल्टी फुल गई है इसको दूसरी वाल्टी में अपन पलेट लेंगे इस तरीके से औ आपका बीस लीटर की वाल्टी में पढ़ेगा तो देखिए यह प्राइमिंग कोट के लिए मैट्रियल तैयार करते हुए आप देख रहे हैं और दोस्तों यह स्रिफ वाइट कलर में ही आता है और इसमें कोई इस टैनर बगएरा मिलाने की जरूरत नहीं है कुछ लोग मेर धूप को एब्जॉर्ब नहीं होने देता है इसलिए आपको इसमें कोई कलर नहीं मिलाना है धूप को मानो अपसोसित नहीं होने देता है और धूप आती है और वाइट कलर से रिफलेक्ट करके बापस चली जाती है तो इससे अपने तापमान में गिरावट आती है तो इस में फश्ट से सेकेंड ओट के बीच में तो देखिए यह फश्ट ओट करते हुए आप देख रहे हैं और मैं आपको एक चीज और बता दूँ कि इसको कहां कहां किया जाता है तो आप इसको आर सी सी छत बिल्डिंग रूफ टेरिस पेराफिट संसेट और एक्टिरियर तो आठ साल की वारंटी होती है डेखिए यह अपना करती हुए स्माट केशल है जो अपनर फश्ट कोट करने के बाद तो 5-okay म सी देखिए हैस तरीक कर देखिए इस तरीके से हैं यह और दोस्तों आप इसको नए प्लास्टर पर करें तिस दिन प्रॉपर कीरिंग होनी चाहिए प्लाश्टर की उसके बाद आप स्मार्ट केर डेम प्रूप एपलाई करें और पुरानी छत पर करें तो छत के लूट पार्टी स्कल बगएरा जो प्लाश्टर फूल जाता है जो बजने लगता है उंगलियों से अतोरी से आप उसक को चेमेंट और बालू मानो रेट से उसकी रिप्यर करना है फिर उसके बाद एपलाई करें आप तो देखिए ये अपना स्मार्ट केर क्रेक सील से अपन क्रेक भरते हुए देखा रहे हैं आपको देखिए इस तरीके से प्राइमिंग कोट करने के बाद ये क्रेक पैक करते हुए देख रहे हैं आप और इसकी पहले कोट की अगर कवरेज की बात करेंगे आप प्राइमिंग कोट की तो ये दस इसको निकालके मिक्स करके और अपन इसको एपलाई करेंगे बारंटी के लिए मैं आपको एक बहुत अच्छी जानकारी देदू दोस्तों बारंटी जबी मिलेगी आप मिनिमम्म 40 लीटर मैटेरियल परचेज करेंगे और उसमें आपका 1000 स्कौाइर फेट एरिया मिनिमम्म होना चाहिए और बारंटी के लिए आप साइड को 45 दिन के अंदर आपको एसीन पेंट में रेश्टेट कराना होगा जब आप एसीन पेंट में आपकी रेश्टेट हो गई है और आप जो फेरा फिट बॉल है उसको एक से डेल फिट उपर की तरफ मोड़ें जब भी वाटर फूपिन करें देखिए इस तरीके से हमने मोड़ा है जब आपको ये वारंटी मिलेगी देखिए ये दूसरा कोट कम्पलीट करने के बाद ब्रस से क्या है कि तीस पीस के गौट-गौट के आप ब्रस को चलाएं जिससे क्रेक्स बगैरा में दरार में प्रोपर तरीके से महल चला जाए देखिए ये तीसरा कोट अपन रॉलर से ये मानो फाइनल कोट रॉलर से करते हुए देख रहे हैं आप देखिए और आप ये material brush roller जो भी आप अगर online खरीदना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर इस description में link से आप ये सामान पर change कर सकते हैं तो देखिए ये तीसरा code final होते हुए आप देख रहे हैं ये तीसरा code final होते हुए आप देख रहे हैं देखिए तो बताइए मुझे कमेंट्स में कैसी लगी आपको ये वीडियो अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और हमारे चैनल को आपने अभी तक subscribe नहीं किया हो तो हमारे चैनल को subscribe कर ले और जो भाई फर्स टैम हमारा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe कर ले और वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें बाकि मिलते हैं नहीं वीडियो में धन्यवाद